देह से तादात्म्य कैसे टूटे, कृपया मार्गदर्शन करें। पहले तो आओ जानते हैं कि ये जीव की रचना कैसे होती है। ब्रह्मलोक में बीजात्मा का निर्माण होता है। बीजात्मा क्या है? ये जो चेतन आकाश है ये ब्रह्म है, और इस ब्रह्म में ही जो चेतन ब्रह्म है वह भी मौजूद है, और इसमें ईथर तत्व, आकाश तत्व भी मौजूद है। जैसे जो कुम्हार है वो क्या करता है, वो माटी और पानी दोनों से को मिला करके गिलावा तैयार हो करता है और फिर उस गिलावे से बर्तन तैयार करता है। ठीक ऐसे ही ब्रह्मलोक में क्या होता है कि ये जो ब्रह्म का जो ब्रह्म तत्व है, परमात्मा तत्व है, ये पानी की तरह है, और फिर जो है जो आकाश तत्व है, जो ईथर तत्व है, ये माटी की तरह है। ये दोनों का गिलावा बनाकर निगोद तैयार किया जाता है और उस निगोद के अंश से बीजात्मा तैयार होती है। तो और वो बीजात्मा फिर क्या होता है कि जीव भौतिक शरीर में आती है। तो वो उसमें क्या होता है कि आत्मा है और प्लस जो सूक्ष्म शरीर वो ईथर तत्व है, अर्थात सूक्ष्म शरीर शरीर और आत्मा का जोड़ है बीजात्मा। वो बीजात्मा आई और यहाँ भौतिक शरीर से उसका योग हुआ तो जीव का जन्म हुआ। जैसे मनुष्य को अगर ले लो तो मनुष्य के गर्भ में अगर आ, वो बीजात्मा आई तो ले आई अपने साथ साथ क्या क्या ले आई, आत्मा ले आई और ईथर तत्व ले आई, आकाश तत्व ले आई। फिर माँ के गर्भ से चार तत्व उसको मिला। क्या क्या मिला? पृथ्वी तत्व, जल तत्व, अग्नि तत्व और वायु तत्व। इस तरह से अब जो जो जीव तैयार हुआ माँ के गर्भ में, जो जीव तैयार हुआ उसमें अब पांच तत्व हैं और एक आत्मा है। आत्मा और चार तत्व तो माँ के गर्भ से मिला और एक ईथर तत्व आकाश तत्व से आ, वो आकाश से आया, इसलिए उसका नाम आकाश तत्व है। लेकिन वो स्पेस की बात नहीं है, वो स्काई की बात नहीं है, वो वास्तव में वो ईथरिक तत्व है, ईथर तत्व है। तो इस तरह भौतिक जो देह है वो चार तत्वों से निर्मित है, पृथ्वी तत्व, जल तत्व, अग्नि तत्व और वायु तत्व। और फिर क्या है, जो सूक्ष्म देह है, भौतिक देह के भीतर जो सूक्ष्म देह है उसमें क्या है, आकाश तत्व है, वो आकाश तत्व से निर्मित है। और फिर जैसा हमने बताया जीवात्मा फिर क्या है कि जीवात्मा में सूक्ष्म देह है और आत्मा का संयोग है जीवात्मा में। और जीव में क्या है, उसमें ये चार तत्व भी जुड़े हुए हैं। तो जीवात्मा में केवल एक तत्व है और आत्मा है, और जीव में पांच तत्व है और आत्मा है। तो इस तरह से अगर कोई हमसे पूछता है कि अच्छा जन्म के पूर्व हमारी क्या स्थिति रहती है, तो फिर क्या कहेंगे कि जन्म के पूर्व आत्मलोक में, स्पिरिट वर्ल्ड में जीवात्मा की तरह हमारी सत्ता है। आत्मा है और सूक्ष्म शरीर है, ये जीवात्मा है, ये ये हमारी सत्ता जन्म के पूर्व है। और फिर फिर हमारा जन्म हुआ, जीवन हुआ, माँ के गर्भ में रहे, फिर हमारा जन्म हुआ। तो जीव में क्या है? पांच तत्व है और आत्मा है। तो जीव में पांच तत्व है और एक आत्मा है। और मृत्यु के बाद फिर क्या स्थिति हो जाएगी? फिर हम शरीर छोड़ देंगे। तो मृत्यु के बाद क्या होगा? जीवात्मा, फिर जीवात्मा के रूप में हमारी सत्ता बच जाएगी, जहाँ सूक्ष्म शरीर है और आत्मा है, अर्थात कि ईथर तत्व है जो आकाश तत्व है और आत्मा, ये मृत्यु के बाद की हमारी स्थिति है। तो इसका मतलब कि मृत्यु के बाद भी जीवात्मा के रूप में हमारी सत्ता रहेगी। इस बात को हमने अमृत वर्षा में बड़े प्यारे अंदाज से लिखा है। माटी से काया बनी अब माटी में मिल जाएगी। ये चार तत्व को हम माटी कह रहे हैं कि माटी से काया बनी और माटी में मिल जाएगी। आत्मा है परमात्मा, बोलो कहाँ जाएगी। लेकिन आत्मा तो तत्वों से निर्मित नहीं है, आत्मा की तो आत्मा कहाँ जाएगी? तो आत्मा है परमात्मा, बोलो कहाँ जाएगी। जैसे थके राही को समझो आराम आ गया, राम आ गया, राम आ गया। इसी बात को अमृत वर्षा में अन्यत्र हमने लिखा, आत्मा की दृष्टि से जन्म मृत्यु कुछ भी नहीं। इसलिए क्या जन्म, आत्मा का तो जन्म होता नहीं, आत्मा की मृत्यु तो होती नहीं, तो आत्मा की दृष्टि से जन्म और मृत्यु का तो कोई मतलब नहीं है। आत्मा की दृष्टि से जन्म मृत्यु कुछ भी नहीं। जीवन में जागी हुई मृत्यु में नींद आ गई। बस ऐसा ही समझो कि ऐसे ही सो जाना है, मृत्यु में सो जाना है। अपना मकान आ गया, राम आ गया, राम आ गया। तो अब सवाल उठता है कि मैं कौन हूँ? अष्टावक्र कहते हैं कि देह हूँ मैं नहीं, देह मेरी नहीं, हे जनक जिसने जाना है योगी वही। कहे क्या मैं हूँ ये तो बाद में देखूंगा, लेकिन क्या मैं नहीं हूँ? कहते मैं देह तो नहीं हूँ, देह हूँ मैं नहीं, देह मेरी नहीं, हे जनक जिसने जाना है योगी वही। फिर अष्टावक्र तब क्या कहते हैं, आगे क्या कहते हैं? देह से तोड़ो तादात्म्य और देख लो, तुम अभी से सुखी शांत हो मुक्त हो। सारी हमारी जो विपदा है, सारा कष्ट है, सारा दुख है देह से तादात्म्य बनाने के कारण, जबकि देह में नहीं हूँ, लेकिन तादात्म्य बना लिया तो देह में कष्ट होता है, तो हमें लगता है कि मुझी को कष्ट हो गया है। तो इसीलिए सारी अशांति देह से तादात्म्य बनाने के कारण है। इसलिए ठीक कहते हैं देह से तोड़ो तादात्म्य और देख लो। जनक पूछते गुरुदेव कितना टाइम लगेगा? बोले कि टाइम क्या लगेगा, देह से तो, तो तोड़ो तादात्म्य और देख लो, तुम अभी से सुखी शांत हो, मुक्त हो। और इस बात से जब देह में नहीं हूँ तो क्या हूँ? तो जितने संत हैं, जितने ज्ञानी हैं, उनका अनुभव है कि मैं चिन्मय नूरानी आत्मा हूँ, मैं चैतन्य हूँ। देह जड़ है लेकिन मैं चैतन्य हूँ और भीतर आत्मा जो है वो नूरानी है, प्रकाश रूप में विद्यमान है। कहते हैं मैं चिन्मय नूरानी आत्मा हूँ। इस बात को अष्टावक्र कहते हैं एको विशुद्ध बोध हूँ, मैं देह नहीं हूँ, देह मेरी नहीं, मैं विशुद्ध चैतन्य हूँ। एको विशुद्ध बोधो हम इति निश्चय वहनिना, इस निश्चय को आग बना लो और प्रज्वालया अज्ञान गहनम वीत शोको सुखी भवा, और फिर अज्ञान के जंगल को जला दो और सभी शोकों के पार हो जाओ, आनंदित हो जाओ। बोध हूँ बोध हूँ मंत्र की आग से जला अज्ञान का वन सुखी हो सके, मैं विशुद्ध बोध हूँ। इस बात की प्रतीति, इस बात की अनुभूति, इस बात का ज्ञान हमें आनंदित कर देता है। तो अब तुम्हारे मूल प्रश्न पर आते हैं कि देह से तादात्म्य कैसे तोड़े, कैसे तोड़े? जो संतों ने जैसे तादात्म्य तोड़ा, ज्ञानियों ने कैसे तादात्म्य तोड़ा, वैसे तुम भी तादात्म्य तोड़ो। इसको नौ बिंदुओं पर विचार करो। क्या? जैसा मैंने बताया कि आत्मा शरीर के भीतर है, आकार के भीतर निराकार है, आत्मा निराकार है और देह आकार है, चाहे सूक्ष्म शरीर है वो भी आकार है, भौतिक शरीर तो आकार है ही, सूक्ष्म शरीर भी आकार है। तो ये आकार में निराकार की तरह है और धीरे धीरे ध्यान के माध्यम से उस निराकार से तादात्म्य बनाना है, क्योंकि जब ध्यान करते हो तो ध्यान में आकार विदा हो जाता है, बच जाता है निराकार। तो जो बच जाता है वही तो मैं हूँ, जो मिट गया वो तो मैं नहीं हो सकता। तो इस तरह से ये बात को ठीक से समझो कि आकार मरण धर्मा है और जो निराकार अमृत धर्मा है। तो पहला पहली बात तो अपने को जानो कि किस रूप में शरीर में हो, कि आकार में निराकार की तरह या दूसरा बिंदु ऐसे कह सकते हो जैसे पात्र में पेय की तरह, जैसे चाय की प्याली है। अब वो चाय चाय मनन कर रही है कि मैं कौन हूँ, क्योंकि जिस आकार में कप है उस आकार को चाय धारण कर लेती है। तो क्या चाय ये सोचे कि मैं कप हूँ, क्योंकि उसी के आकार को मैंने ले लिया है। और फिर अगर गिलास में डालो तो गिलास के आकार की हो जाए, लोटा में डाल दो तो लोटा के आकार की हो जाए। तो क्या वो लोटा है जब लोटा में है तो क्या गिलास में है तो क्या वो गिलास है, क्या कप में है तो क्या वो कप है? तो थोड़े मनन से विचार करोगे कि मैं कंटेनर नहीं हूँ, मैं कंटेंट हूँ। एक तीसरा बिंदु विचार करने का है कि अब सरोवर है तो सरोवर क्या है? अगर जल हटा लो तो सरोवर बचेगा कि गड्ढा बचेगा? तो जल हटाने के बाद भी क्या वो सरोवर कहलाएगा? नहीं कहलाएगा। तो जल के कारण वो सरोवर है, वरना तो एक बड़ा सा गड्ढा है। तो जल अगर विचार करे कि मैं कौन हूँ, क्या ये बड़ा सा गड्ढा है जिस गड्ढे में मैं हूँ वो हूँ, अथवा मैं जल हूँ, मैं कंटेंट हूँ, तो अंत में यही वो मनन कर पाएगा कि मैं जल हूँ, मैं गड्ढा नहीं हूँ। माना कि गड्ढे में हूँ लेकिन मैं गड्ढा नहीं हूँ। एक चौथा पॉइंट विचार करने का है कि बीज जो है वो खोल में रहता है। जैसे आम का एक खोल है, गुठली है, उसके भीतर एक बीज है। फिर क्या देखते हो, जमीन में उसको रोप दो तो खोल टूट जाता है और भीतर से बीज फिर से नया जन्म लेके प्रकट हो जाता है। अब वो बीज सोच रहा है जो अंकुरित हुआ है कि मैं ये खोल हूँ कि मैं बीज हूँ, तो क्या निष्कर्ष निकलेगा कि नहीं, खोल तो टूट गया फिर भी मैं तो हूँ, मैं खोल नहीं हूँ। ठीक इसी तरह से शरीर तो खोल है, अगर ये खोल गिर गया तो फिर तो फिर भी मैं बचूंगा, तो खोल तो मैं नहीं हूँ, शरीर तो मैं नहीं हूँ, मैं तो आत्मा हूँ। एक पांचवा पॉइंट तुमको दे रहा हूँ, रथ में रथी की तरह, एक रथी है और जो चला रहा है रथ को, या एक गाड़ी है जिसमें ड्राइवर चला रहा है, तो ड्राइवर अब गाड़ी में चला रहा है तो क्या उसको सोचना चाहिए कि क्या मैं गाड़ी हूँ या क्या मैं गाड़ी को चलाने वाला ड्राइवर हूँ? तो निश्चित रूप से ये वो यही कहेगा कि नहीं, मैं गाड़ी तो नहीं हूँ, गाड़ी का सवार हूँ, गाड़ी में बैठा ज़रूर हूँ, लेकिन मैं गाड़ी नहीं हूँ, मेरी सत्ता गाड़ी से अलग है। ठीक है, ऐसे ही आत्मा रथी है, शरीर रथ है, तो मैं आत्मा हूँ, मैं तो गाड़ी नहीं हूँ, मैं तो शरीर नहीं हूँ। एक छठा बिंदु जिसकी ओर पहले भी मैंने इशारा किया कि अगर ध्यान में तुम जाते हो तो ध्यान में देखते हो कि वो निराकार के प्रति जागते हो, बाद में निराकार से तुम्हारा तादात्म्य बन जाता है और आकार विदा हो जाता है। तो ध्यान में देह बचती नहीं, आकार बचता नहीं, ध्यान में केवल आत्मा बच जाती है। तो जो बच जाती है वही तो मेरा अस्तित्व हो सकता है, जो मिट गया वह तो मेरा अस्तित्व नहीं है। और ऐसे ही सातवां बिंदु है कि समाधि में क्या होता है। समाधि में जब जाते हो तो विशुद्ध बोध बच जाता है। विशुद्ध बोध, यहाँ तक कि ध्यान में तो एक प्रति है ना कि निराकार के प्रति जागे हो, समाधि में तो वो प्रति भी खो जाती है और विशुद्ध बोध बच जाता है और कुछ नहीं बचता, बोध मात्र बच जाता। तो जो बच गया बोध मात्र वही मैं हो सकता हूँ। शरीर तो बचा नहीं, तो फिर शरीर तो मैं नहीं हूँ। और आठवां बिंदु, अब सुमिरन में जाते हो, ध्यान में गए तुम, समाधि में, अब सुमिरन में गए, सुमिरन में ब्रह्म की, ब्रह्म के साथ एकाकार हो जाते हो, ब्रह्म से मिलन हो जाता है, ब्रह्मानंद में जीना शुरू कर लेते हो और फिर ब्रह्मानंद भी हो जाते हो। साहेब मिल साहेब है, मलूक दास कहते हैं साहेब मिल साहेब है, साहेब गोविंद से मिलकर तुम गोविंद ही हो, हो जाते हो। तो फिर देह तो वहाँ है ही नहीं, देह तो बची नहीं, तो फिर तुम देह कैसे हो? फिर तो तुम्हारी सत्ता ब्रह्म सत्ता ही हो जाती है, तुम्हारी सत्ता भागवत सत्ता ही हो जाती है, तुम्हारी सत्ता तो आत्मसत्ता, वो आत्मसत्ता भी नहीं बचती, तो देह सत्ता क्या वहाँ पर बचेगी? और फिर जो नौवां पॉइंट है कि जो मृत्यु जब हो जाती है, तुम साफ देखते हो, लोगों को मरते हुए देखते हो, और फिर पुनर्जन्म होता है। तुम अगर हमारे यहाँ महाजीवन प्रज्ञा में आओगे, तुम देखोगे कितनी बार पहले मर चुके हो, फिर भी तुम, तुम्हारी सत्ता तो बची। अब तो प्रयोग से इसको देखा जा सकता है। तो मृत्यु में देह बचती नहीं है, तो लेकिन मैं तो बचता हूँ। ये तो महाजीवन प्रज्ञा में भी आकर के देखोगे और दूसरों की देखते हो कि शरीर तो यहीं पर रह जाते है, लेकिन कोई चीज़ है जो उसको पुनर्जन्म में ले जाती है। तो जो बच जाता है वही तो मैं हो सकता हूँ, जो खो जाता है, जो नष्ट हो जाता है, वह मैं कैसे हो सकता हूँ? अगर इन बिंदुओं पर अगर विचार करोगे, धीरे धीरे मनन करोगे, तो फिर तो निश्चित ही देह से तादाद में टूट जाएगा और जो वास्तविक सत्ता से तादाद में बन जाएगा। तो आज के सत्संग को यहीं विराम देते हैं। हरिओम तत्सत।
नॉलेज।